Welcome back to our YouTube channel study Samvad. Friends, मैं हूं रवि रोनित और आज के इस क्लास में हम लोग class 9 के English literature से एक बेहतरीन poem I Am Like Grass का स्टडी करने वाले हैं। ये लेसन लिखा गया पास के द्वारा और इससे पहले कि हम लोग पोएम पर चलें, हमें पास के बारे में इस जो लेसन के जो पोएट है उनके बारे में कुछ समझना है। और इससे भी पहले मैं क्लियर करना चाहूँगा I Am Like Grass ये जो लेसन इसका हिंदी टाइटल क्या बनेगा। तो friends, I Am Like Grass मैं घास के जैसा हूँ या घास की तरह हूँ, ये इसका हिंदी टाइटल बनेगा। और अब चलते हैं जो इसके पोएट हैं पास, उनके बारे में जानते हैं। पास 1950 टू 1988, पास का जन्म 1950 ईस्वी में जबकि इनकी मृत्यु 1988 ईस्वी में हुई थी। Was a major Punjabi poet, एक बहुत बड़े पंजाबी कवि थे या जाने माने पंजाबी कवि थे। His important works include Lok Katha, Udaadian, Bajan Magar and Sade Samian Vich. ये उनके इम्पोर्टेंट जो है क्रिएशंस हैं, महत्वपूर्ण उनकी रचनाएं हैं, जिसमें लोक कथा, उडाडियन, बाजन मागर और इसके बाद है सादे सामयान विच, ये सब के इनके सबके सब इनके इंपॉर्टेंट क्रिएशंस हैं, महत्वपूर्ण रचनाएं हैं। The present poem में जो प्रस्तुत कविता है I Am Like Grass, मैं घास की तरह हूँ, translated from Punjabi by Suresh Sethi, breathes optimism. ये किसके द्वारा? तो सुरेश, सुरेश सेठी के द्वारा इसका ट्रांसलेशन किया गया है और ये आशावाद पर आधारित है। तो फ्रेंड्स, ये था about the author section, पास के बारे में हमने सीखा। अब चलते हैं पोएम की ओर आगे बढ़ते हैं। I Am Like Grass, चलिए पोएम को शुरू करते हैं, स्टार्ट करते हैं, आखिर इसमें क्या बताया गया है। तो फ्रेंड्स, जो फर्स्ट लाइन है इसका पोएम का, ये कहता है I Am Like Grass, मैं घास के जैसा हूँ। You can chop me mow me down, तुम मुझे काट सकते हो और हंसिए से काट करके गिरा सकते हो। चोप मीन काटना या मो का मतलब हंसुए से काटना होता है। तुम मुझे काट सकते हो या हंसुए से काट सकते हो, नीचे गिरा सकते हो। But I shall sprout again, grow and bounce back. लेकिन कहना है घास का कि मैं but I shall sprout again, but यानी किंतु मैं फिर से स्प्राउट हो जाऊंगा, फिर से पनप जाऊंगा, अंकुरित हो जाऊंगा, अगेन ग्रो बढ़ जाऊंगा, एंड बाउंस बैक और फिर से वापस खिलखिला उठूंगा, फिर से वापस आ जाऊंगा, फिर से मैं वापस अपने अस्तित्व को प्राप्त कर लूंगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। You can obliterate my shine spots, चाहे तुम मेरे शाइन स्पॉट्स को जहां पर मेरी उत्पत्ति होती है, चाहे तुम उसको ऑब्लिटरेट कर दो, मिटा दो। You can bomb the universities, चाहे तुम यूनिवर्सिटीज पर, विश्वविद्यालयों पर बम्बार्डमेंट करवा दो, बम गिरा दो। Reduce the hostels to rubbles, चाहे तुम हॉस्टल्स को रबल्स में, मलबे में बदल दो। You may scorch the slums, तुम मे स्क्रोच, स्क्रोच का मतलब होता है जला करके राख कर देना, और स्लम्स गंदे मलिन बस्तियों को स्लम्स कहा जाता है। तो कह रहा है यहाँ पर कहा जा रहा है, राइटर के द्वारा बोला जा रहा है घास की तरफ से कि चाहे तुम गंदे मलिन बस्तियों को जला करके राख कर दो, but you can not erase my identity, लेकिन तुम मेरे आइडेंटिटी को, पहचान को इरेज नहीं कर सकते, मिटा नहीं सकते।
Because I am like grass, क्योंकि मैं घास के जैसा हूँ। I will sprout again, मैं फिर से पनप जाऊंगा। And my mantle shall cover everything, और मेरा जो मेंटल है ना, घास का एक पार्ट होता है मेंटल, बाहरी परत जो होता है मेंटल, वो कहता है कि मेरा जो मेंटल है ना वो सारी चीज़ों को कवर कर लेगा, फिर से रिगेन कर लूँगा मैं, फिर से सर्वाइव कर जाऊँगा। चलिए नेक्स्ट पेज में देखते हैं इसके अगले पार्ट्स को। ध्यान देंगे, आगे कहा जा रहा है you may bomb बंगा, चाहे तुम बंग पर एक जगह है तुम उस पर बम गिरा सकते हो। You may destroy Sangrur, चाहे तुम संगरूर को डिस्ट्रॉय कर सकते हो, बर्बाद कर सकते हो, डिस्ट्रॉय का मतलब बर्बाद करना। And reduce the whole district of Ludhiana to ashes, चाहे जो लुधियाना का जो पूरा का पूरा जो डिस्ट्रिक्ट है उसे असेज यानी राख में बदल दो, जला दो। But it will be only a matter of time, two years, ten years before my green mantle covers everything again. ध्यान देंगे, कहना है कि but it will be only a matter of time, बस केवल समय समय की बात है, टू इयर्स टेन इयर्स, चाहे दो साल का वक्त लगेगा या फिर दस साल का वक्त लगे, before my green mantle covers everything again, इससे पहले कि मेरा जो मेंटल है, जो बाहरी आवरण है, मेरा परत है, वो सारी चीज़ों को फिर से कवर कर लेगा, फिर से ढक लेगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। I shall become a vast green jungle, मैं एक बहुत ही वास्ट का मतलब होता है विशाल का है, बहुत दूर में फैला हुआ, विस्तृत, और ग्रीन मीन हरा और जंगल मीन जंगल, आप समझ रहे हैं। तो I shall become a vast green jungle, मैं एक बहुत बड़े विस्तृत जंगल में बदल जाऊंगा। The green jungle of Barnala, आप देख सकते हो कि बरनाला का जो ग्रीन जंगल है, हरा भरा जंगल है, मैं उसमें रूपांतरित हो सकता हूँ। Where tourist will visit me, जहाँ पर जो टूरिस्ट हैं, जो यात्री हैं, वो हमें, पर्यटक जो हैं वो हमें क्या करेंगे, विजिट करेंगे, हमें देखने के लिए आएंगे। विजिट my green जंगल, और वहाँ पर मेरे ग्रीन जंगल को विजिट करने के लिए आएंगे। Because I am like grass, क्योंकि मैं घास के जैसा हूँ। You can chop मी, तुम मुझे काट सकते हो। You can mow down, मुझे काट करके गिरा सकते हो। But I will sprout again, लेकिन मैं फिर से स्प्राउट हो जाऊंगा, फिर से पनप जाऊंगा, फिर से अंकुरित हो जाऊंगा। एंड कवर एवरीथिंग, और सारी चीज़ों को ढक लूंगा क्योंकि मैं घास हूँ। तो फ्रेंड्स ये था आज का लेसन, आपको कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो काइंडली लाइक करें और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।